हेलो दोस्तों, UPPCL TG2, UPRUVNL TG2, DMRC, LMRC, DRDO, ITI electrician जैसे सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए numerical question and answer इस YouTube channel के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा। तो जैसा कि आप लोग जान ही गए UPPCL TG2 के लिए इस चैनल के माध्यम से numerical question and answer की तैयारी कराया जाएगा। तो इसमें देखते हैं, जो पहला नंबर क्वेश्चन है वो कह रहा है एक 220 वोल्ट के तंतु लैंप की प्रतिरोध 250 ओम है, लैंप द्वारा ली गई विद्युत धारा की गणना करें। तो इसमें देखिएगा कि यहाँ पे जो वोल्टेज दिया है वो 220 वोल्ट और रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध का मान दिया है जो वो 250 ओम, और इसमें पूछा है विद्युत धारा, इसमें पूछा है विद्युत धारा का मान, इसमें विद्युत धारा आई का मान पूछा है। तो ओम के नियम के अनुसार हम जानते हैं आई बराबर वी बट्टे आर होता है। तो जो वोल्टेज का मान है वो 220 है और जो रेजिस्टेंस का मान है वो 250 है। जीरो से जीरो कैंसिल कर देंगे तो बचेगा बाईस बट्टे पच्चीस। बाईस में जब पच्चीस का भाग देंगे तो आएगा जीरो दशमलव जीरो आठ, यानी जो विद्युत धारा का मान हो जाएगा वो आई बराबर जीरो दशमलव जीरो जी सॉरी जीरो दशमलव आठ आठ एम्पियर हो जाएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है एक मोटर का प्रतिरोध 220 ओम है और यह 2 एम्पियर की अधिकतम करंट ले सकती है, इसकी सुरक्षित कार्य करने वाली वोल्टेज ज्ञात करें। इसमें वोल्टेज का मान पूछा है, वोल्टेज का मान पूछा है। तो ओम के नियम के अनुसार V बराबर I इंटू आर होता है वोल्ट में। तो जो I का मान दिया है इसमें 2 एम्पियर दिया है, जो I का मान दिया है वो 2 एम्पियर दिया है और जो प्रतिरोध R का मान दिया है वो 220 ओम दिया है। तो दोनों में जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 440 वोल्ट हो जाएगा, यानी उस मोटर द्वारा ली जाने वाली वोल्टेज 440 वोल्ट हो जाएगा।
तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। एक 660 मीटर लंबी यूरेका तार की प्रतिरोध 250 ओम है, उसी तार की कितनी लंबाई की रेजिस्टेंस 110 ओम होगी? तो देखते हैं प्रतिरोध के नियम के अनुसार, प्रतिरोध के नियम के अनुसार होता है, इसमें ध्यान देंगे कि प्रतिरोध के नियम के अनुसार आर प्रोपोर्शनल होता है किसके, एल के। तो हम कह सकते हैं जो आर वन है वो एल वन के बराबर होगा, जो are to है एल टू के बराबर होगा होगा। तो इसमें आर वन का मान दे दिया है 250 ओम और are to का मान दे दिया है 110 ओम और इसमें एल वन, एल वन का मान दे दिया है 670 मीटर। तो एल टू का मान ज्ञात करना है। तो 670 गुणे 110 बट्टे का 250 हो जाएगा। जीरो से जीरो जब काट देंगे तो बचेगा 270 गुणे ग्यारह बट्टे का 25। तो यहाँ पे देखेंगे जब 670 इंटू इलेवन यानी 670 गुणे ग्यारह करेंगे तो आएगा तिहत्तर सत्तर और बट्टे का 25, जब दोनों में भाग देंगे दो सौ चौरानवे दशमलव आठ मीटर, यानी एल टू का जो मान हो जाएगा वो दो सौ चौरानवे दशमलव आठ मीटर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौथा कह रहा है एक 500 मीटर लंबी तार की प्रतिरोध 20 ओम है, इसी तार की प्रतिरोध को 12 ओम तक घटाने के लिए कितना तार काटना, काटनी होगी? तो देखेंगे वही पहले वाला क्वेश्चन, जो इसमें क्या होगा, जो आर वन होगा वो एल वन के बराबर होगा, are to जो होगा एल टू के बराबर होगा। तो देखेंगे आर वन क्या दे दिया बीस ओम और are to दे दिया है बारह ओम, एल वन कितना दे दिया है पाँच सौ मीटर। तो एक्स का मान निकालना है, एक्स बराबर हो जाएगा पाँच सौ गुणे बारह बट्टे बीस। तो यहाँ पे जब 20 से 500 को काटेंगे तो 25 बार में कटेगा, तो 25 इंटू बारह यानी 300 मीटर। जो 12 ओम है वो उसकी लंबाई है 300 मीटर। तो कह रहा है जैसे क्वेश्चन में कहा है काटना कितना है, तो काटा गया तार L one minus L two यानी जो टोटल है वो 500 और जो एल टू का माना गया यानी 12 ओम का जितना रेजिस्टेंस है उसके बराबर 300 हो गया। तो 500 में से 300 घटा देंगे तो काटा गया तार कितना हो जाएगा, काटा गया तार हो जाएगा दो सौ, दो सौ मीटर, यानी 200 मीटर काट देंगे तो 12 ओम के बराबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक केबल की रेजिस्टेंस 10.5 ओम है, उसी धातु की एक दूसरी केबल की प्रतिरोध क्या होगी जिसकी लंबाई दो गुनी और क्रॉस सेक्शनल एरिया आधा है। देखेंगे तो प्रतिरोध का जो नियम है आर बराबर रो लंबाई ए जो है क्रॉस सेक्शनल एरिया। तो कह रहा है एक केबल है जिसका आर का मान दस दशमलव पाँच है, तो are to कह रहा है मतलब आर का मान दे दिया यानी रो एल अपन ए का मान दे दिया टोटल दस दशमलव पाँच कह रहा है are to दूसरा क्या पूछ रहा है, तो are to बराबर हो जाएगा रो बराबर एल टू बट्टे ए टू। तो दूसरी केबल की प्रतिरोध क्या होगी, कह रहा है जिसका लंबाई दोगुनी कर दें, जिसका लंबाई क्या करना था, लंबाई को दोगुनी कर दिया और क्रॉस सेक्शनल एरिया को आधा और क्रॉस सेक्शनल एरिया को आधा कर दिया, लंबाई को दोगुना और क्रॉस सेक्शनल एरिया को आधा। तो लंबाई को दो गुना करेंगे क्रॉस सेक्शनल एरिया को आधा, तो जब इसको करेंगे तो ये इस तरह का भिन्न में बदल जाएगा। तो ये जो दो है बाहर जाकर ऊपर वाले से गुणा और अंदर का अंदर का गुणा हो जाएगा। तो इस तरह करेंगे तो are to बराबर हो जाएगा rho into four L two upon A two. इसके बाद are to बराबर हो जाएगा four rho into L two upon A two. चूँकि दिया है रो बराबर L two upon A two, यानी ये जो टू लगाया गया था बस पहचान करने के लिए कि दूसरा रजिस्टेंस, तो इन सब का मान दे रखा है कितना दस दशमलव पाँच ओम, यानी इन सब का मान दे दिया है दस दशमलव पाँच ओम। तो are to का मान तो चार गुणे दस दशमलव पाँच यानी are to का मान जो हो जाएगा वो बयालीस ओम। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं।